हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का मेरे यूट्यूब चैनल learning station पे। चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और बेल आइकन को प्रेस करें। आज इस वीडियो में हम जिस टॉपिक के बारे में डिस्कस करने जा रहे हैं वो है हमारा B.Ed 2nd semester के सब्जेक्ट art and drama के यूनिट फर्स्ट का लास्ट चैप्टर, जो कि है aim and objectives of teaching performing and visual art. इससे पहले मैंने art and drama की बाकी काफ़ी वीडियोस अपलोड कर दी है चैनल पे, अगर आपने नहीं देखी हैं तो आप चैनल की playlist में जाकर उन वीडियोस को देख सकते हैं। तो शुरू करते हैं aims and objectives of teaching performing and visual art कि किन क्या उद्देश्य हैं जिनकी वजह से बच्चों को ये आर्ट सिखाई जाती है या सिखाई जानी चाहिए, performing and visual. तो सबसे पहले जनरल एम पढ़ते हैं। तो जनरल एम क्या है? फर्स्ट है हमारा एंटरटेनमेंट एंड इंजॉयमेंट, कि जब आर्ट बनाई जाती है या परफॉर्म की जाती है तो क्या जो देख रहा है या जो परफॉर्म कर रहा है, जो देख रहा है उसके लिए क्या है, वो इंजॉयबल होती है, एंटरटेनिंग होती है, और जो परफॉर्म करता है उसके लिए भी वो इंटर एंटरटेनिंग होती है। क्यों? क्योंकि वो अपने थॉट्स, अपने जो उसकी फीलिंग्स है उनको क्या है अपनी आर्ट के ज़रिए एक्सप्रेस कर रहा है लोगों को। उसके बाद सेकंड है करेक्टर बिल्डिंग और एम्पथी। इसमें क्या है कि जब एक साथ काम करते हैं तो फीलिंग ऑफ कोऑपरेशन आती है, और जो दूसरों का काम होता है, जो दूसरों ने अपने इमोशंस, अपने जो फीलिंग्स है, अपने आइडियाज़ है, उनको अपनी आर्ट के ज़रिए एक्सप्रेस किया जा किया होता है, तो उससे क्या है दूसरों में उनके प्रति क्या है उनको वैल्यू किया जाता है, उनको रिस्पेक्ट किया जाता है, उनकी उनके प्रति सिंपैथी होती है, एम्पथी होती है। तो ये सारी क्या है उनमें इसकी वजह से उनकी करेक्टर बिल्डिंग होती है, उनके जो चरित्र है उसमें बदलाव आता है। उसके बाद है डेवलपमेंट ऑफ सोशल वैल्यूज़। अभी क्या है एक साथ काम कर रहे हैं तो फीलिंग ऑफ कोऑपरेशन आएगी, वो कोलैबोरेट करके करेंगे, दूसरों को जो आइडियाज़ है, इमोशंस हैं, उनको क्या है रिस्पेक्ट करेंगे और उनकी हेल्प करेंगे किसी भी आर्ट को परफॉर्म करने के लिए अगर वो ग्रुप में है। उसके बाद है डेवलपमेंट ऑफ इमेजिनेशन पावर। अभी क्या है जो आर्ट है, कला क्या है, एक क्रिएटिविटी है जिसमें क्या है बच्चा विजुलाई कर विजुलाइज करता है और इमेजिन करता है अपनी आर्ट के बारे में, फिर चाहे वो म्यूज़िक हो, फिर चाहे वो डांस हो या कोई पेंटिंग हो या किसी भी प्रकार की कोई भी आर्ट। तो उससे इससे क्या है जब क्रिएटिविटी आई तो ऑब्वियसली साथ में क्या है इमेजिनेशन आती है, बच्चा इमेजिन करता है कि इसका रिजल्ट कैसा होगा या मैं किस तरीके से परफॉर्म करूँगा, तो इससे जो बच्चे की इमेजिनेशन पावर है उसकी भी डेवलपमेंट होती है। उसके बाद है डेवलपिंग आर्टिस्टिक स्किल्स।
तो आर्टिस्टिक स्किल्स क्या होती है कि जैसे पेंटिंग हो गया, ड्राइंग हो गया, म्यूज़िक हो गया, डांस हो गया या अदर performing और visual art, जिसमें क्या है कि बच्चा क्या है स्किल्ड हो जाता है उन चीज़ों को करने में। तो अगर उसको आर्ट या आर्ट एजुकेशन करवाई जाएगी तो इससे क्या है उसमें आर्टिकल आर्टिस्टिक स्किल्स की डेवलपमेंट होगी। उसके बाद है बिल्डिंग कॉन्फिडेंस। तो इमोशनली वो स्ट्रोंग बनेंगे क्योंकि आर्ट के ज़रिए क्या है वो अपने इमोशंस को एक्सप्रेस कर रहे हैं, दूसरों तक पहुंचा रहे हैं। तो अगर वो इमोशंस को, अपने थॉट्स को, आइडियाज़ को बोल के एक्सप्रेस नहीं कर पा रहे हैं तो क्या है वो थ्रू अपनी आर्ट, फिर चाहे वो म्यूज़िक हो गया या फिर चाहे वो पेंटिंग के ज़रिए, फिर चाहे वो उन्होंने कोई कलाकारी की या चित्रकला बनाई उसके ज़रिए, तो इससे क्या है बच्चे में कॉन्फिडेंस आता है अपने व्यूज़ या अपने आइडियाज़ समाज के सामने, सोसाइटी के सामने रखने के लिए। उसके बाद है डेवलपिंग आर्टिस्टिक स्किल्स, ये ऑलरेडी हो गया, दोबारा से लिख दिया ये। उसके बाद नेक्स्ट है कल्टीवेटिंग कल्चरल अवेयरनेस। अभी क्या है कोई भी आर्ट हो उसमें क्या है लिटरेचर हो, चाहे पेंटिंग हो या कोई हैंडक्राफ्ट हो, इससे क्या है हमें अपने एंशिएंट कल्चर के बारे में पता चलता है। तो थ्रू आर्ट क्या है बच्चों में जो कल्चरल अवेयरनेस को बढ़ाया जा सकता है या लाया जा सकता है। उसके बाद है यूटिलाइजेशन ऑफ लेज़र टाइम। तो क्या है जो आर्ट है, आर्ट के ज़रिए जो लेज़र टाइम होता है कि बच्चा फ्री बैठा है या कोई काम नहीं कर रहा है, तो उसमें क्या है वो आर्ट कर सकता है। आर्ट के ज़रिए जो उसका फ्री टाइम होता है उसको अच्छे से यूटिलाइज़ किया जा सकता है। उसके बाद है सेल्फ एम्प्लॉयमेंट। अभी क्या है आपने म्यूजिशियंस देखे होंगे या डांसर्स देखे होंगे, तो वो क्या है अगर वो पढ़ भी रहे हैं परंतु अगर साथ में उनमें ऐसी कोई एबिलिटी है, वो आर्टिस्ट हैं, तो क्या है उनके लिए एक पेमेंट या उनकी एम्प्लॉयमेंट का एक सोर्स बन जाता है, जिससे क्या है वो फाइनेंशियली स्ट्रोंग बनते हैं और इंडिपेंडेंट बनते हैं। उसके बाद अगर हम इसके साइकोलॉजिकल एम्स देखें तो साइकोलॉजिकल एम्स में हमारे पास फर्स्ट है इमोशनल रेगुलेशन एंड वेलबींग। इसमें क्या है कि जब हम आर्ट बनाते हैं तो कोई भी इंडिविजुअल है वो क्या है अपने इमोशंस को, अपनी जो इनर फीलिंग्स हैं उनको क्या है एक्सप्रेस करता है थ्रू क्रिएटिव आउटलेट या कि यानी कि क्रिएटिव आर्ट। तो इससे क्या है उसकी जो इमोशनल बैलेंस है वो बना रहता है और रेगुलेशन चली रहती है कि अपने इमोशंस को वो एक्सप्रेस करना सीख जाता है थ्रू आर्ट। उसके बाद हमारा सेकंड है self awareness and self reflection. तो इसमें क्या है कि थ्रू आर्ट बच्चे को इनकरेज किया जाता है कि जो भी उसके अंदर अपने थॉट्स हैं, आइडियाज़ हैं, इमोशंस हैं, उनको क्या है बाहर निकाले, उनको जिससे क्या है उसको खुद के बारे में पता चले कि वो क्या फील करता है। कई बार खुद का कॉन्सेप्ट बच्चे को पता नहीं होता, तो अगर वो अपने अंदर जो भी है उसको अपनी आर्ट के फॉर्म में बाहर लेकर आता है तो उसको खुद के बारे में पता चलता है और अपनी सेल्फ को क्या है उस आर्ट में रिफ्लेक्ट करता है। उसके बाद हमारा नेक्स्ट है stress stress reduction and relaxation.
तो इसमें क्या है, बच्चा अपने इमोशंस को, अपने आइडियाज़ को अगर आर्ट के थ्रू एक्सप्रेस करता है, because art is a feeling, a thought of expressions, और क्या है आइडिया एक्सप्रेस करना है, तो इससे क्या है, अगर बच्चे में कोई स्ट्रेस है या कोई ऐसा इंसिडेंट है जो उसके दिमाग में घर कर गया है, तो उससे क्या है, अगर बच्चा आर्टिस्ट है तो आर्ट करेगा, वो जो भी उसके इमोशंस होंगे, जो भी उसकी फीलिंग्स होंगी, फिर चाहे वो डर की हो, खुशी की हो या दुख की हो, उसको क्या है एक्सप्रेस करेगा अपने आर्ट के ज़रिए, जिससे क्या है उसका जो स्ट्रेस है वो रिड्यूस होगा और बच्चा या जो चाइल्ड है, हमारा लर्नर है, वो क्या है रिलैक्स्ड फील करेगा या कोई भी इंडिविजुअल। उसके बाद है हमारा self confidence and self esteem. अभी क्या है, बच्चे आर्ट कर रहे हैं तो आर्ट के ज़रिए क्या है वो उसमें मास्टरी कर लेते हैं, उनमें आर्टिक आर्टिस्टिक स्किल्स की डेवलपमेंट हो गई है, जो हमने पीछे बात की। तो इससे क्या है, उसमें सेल्फ कॉन्फिडेंस आता है, ऑडियंस के सामने परफॉर्म करना सीख जाता है या उसके जो काम है उसमें उसकी मास्टरी हो जाती है, तो ऑब्वियसली उसमें सेल्फ कॉन्फिडेंस और सेल्फ एस्टीम की डेवलपमेंट होती है। उसके बाद है कोऑपरेशन अमंग स्टूडेंट्स। अभी क्या है, कई बार ऐसी पेंटिंग दे दी जाती है जिसमें क्या है बच्चे या कोई भी आर्ट दे दी जाती है, चाहे म्यूज़िक से रिलेटेड हो, चाहे डांस से हो, कि जिसमें ग्रुप में काम करना है या ग्रुप में पार्टिसिपेट करके उसको परफॉर्म करना है, तो बच्चों में एक दूसरे के प्रति क्या है कोऑपरेशन की फीलिंग आती है और क्या है एक दूसरे के साथ सहज स्वभाव से काम करते हैं कि दूसरों की रिस्पेक्ट करना, म्यूचुअल जो उनकी एक दूसरे की अंडरस्टैंडिंग है उसको समझना और क्या है कोऑपरेट तरीके से क्या है काम करना। उसके बाद है पॉजिटिव साइकोलॉजिकल वेलबींग। तो इसमें क्या है कि बच्चे को क्या है अपॉर्चुनिटीज़ प्रोवाइड की जाती है कि अपने थॉट्स को क्या है एक्सप्रेस करे, तो जो उसकी मेंटल स्ट्रेस है वो कम हो जाता है, उसकी इमोशनल स्ट्रेंथ बढ़ती है, तो उसकी जो साइकी है, जो उसकी साइकोलॉजी है, उसकी जो स्ट्रेंथ है वो भी इंक्रीज़ होती है। तो उसकी साइकोलॉजिकल वेलबींग के लिए भी क्या है आर्ट, इसका ये एक Aim है कि बच्चे की जो साइकोलॉजिकल वेलबींग है वो इंक्रीज़ हो। उसके बाद है ट्रेनिंग ऑफ सेंसेस। तो आर्टिस्टिक जो स्किल्स होती हैं उसमें क्या है, बच्चे का जो कंट्रोल होता है उसकी बॉडी पे या उसके जो एक्सप्रेस करने का तरीका है उसमें फाइन मोटर स्किल्स आती हैं। तो इससे क्या है, वो किस तरीके से डांस परफॉर्मेंस में किस तरीके से उसके जो हाव भाव है, किस तरीके से उसकी मूवमेंट्स है, फिर चाहे वो फेशियल एक्सप्रेशन हो, चाहे हाथों की मूवमेंट हो, या फिर ड्राइंग में अगर देख लीजिए तो उसकी फाइन मोटर स्किल्स किस तरीके से वो ड्रॉ कर रहा है या कलर कर रहा है, तो इससे क्या है जो उसकी सेंसेस है उनकी क्या है ट्रेनिंग होती है। उसके बाद है एस्थेटिक ट्रेनिंग। इसमें क्या है कि बच्चा जो ब्यूटी होती है उसको समझने लगता है, उसको अप्रिशिएट करने लगता है, फिर चाहे वो डांस हो, चाहे म्यूज़िक हो या कोई चित्रकला हो। अभी क्या है इंडिविजुअल उसको देख सकता है, उसको इंटरेस्टिंग लगी तो समझ सकता है, परंतु जो आर्टिस्ट खुद होगा उसमें क्या है वो एस्थेटिक उसमें एबिलिटीज़ होंगी कि वो क्या उस चीज़ को एनालाइज कर सके कर सके, उसको क्रिटिक कर सके कि क्या इसमें चेंजेस आने थे या क्या इसका जो वो ये क्या बोलना चाहता है या क्या इसका इम्पैक्ट है। तो अगर उसमें आर्टिस्टिक स्किल्स होंगी तो क्या है उसकी जो एस्थेटिक ट्रेनिंग है वो भी की जा सकती है। उसके बाद है हमारा सेल्फ डिसिप्लिन एंड फोकस। अभी क्या है आर्ट तो है जो उसमें एकाग्रता की ज़रूरत होती है, कंसंट्रेशन की ज़रूरत होती है कि बच्चा कंसंट्रेट होके क्या है अपना काम कर रहा है, आर्ट को परफॉर्म कर रहा है, फोकस्ड है। तो इससे क्या है उसमें डिसिप्लिन आता है किसी भी काम को करने में। फिर अगर वो उसे डिसिप्लिन आ गया तो उस डिसिप्लिन को किसी भी एरिया में, फिर चाहे वो एकेडमिक हो, चाहे वो फैमिली से रिलेटेड हो या सोसाइटी से रिलेटेड हो, तो इससे क्या है बच्चों में डिसिप्लिन की भावना क्या है उजागर की जाती है। उसके बाद है ओवरऑल डेवलपमेंट ऑफ चाइल्ड। अभी क्या है बच्चे में आर्टिस्टिक स्किल्स आ रही हैं, वो इमोशनली डिपेंडेंट हो रहे हैं, अपने थॉट्स को एक्सप्रेस कर रहे हैं, उनमें क्या है डिसिप्लिन आ रहा है, उनमें साइकोलॉजिकल डेवलपमेंट हो रही है, करेक्टर डेवलपमेंट हो रही है। उसके बाद क्या है वो फाइनेंशियली खुद डिपेंडेंट हो रहे हैं। तो इससे क्या है जो उसका सारा ओवरऑल डेवलपमेंट होती है सारे एरियाज़ में, सारे लाइफ के एस्पेक्ट्स में क्या है वो एक्सेल करना या डेवलप करना शुरू कर जा कर देता है। उसके बाद है हमारा कल्चर प्रिजर्वेशन एंड हेरिटेज। अभी हमने पीछे पढ़ा कि उसमें क्या है कल्चरल अवेयरनेस आती है, तो कल्चरल अवेयरनेस आती है थ्रू आर्ट। तो जब क्या है हमें अपने एंशिएंट हिस्ट्री के बारे में या अपने एंशिएंट कल्चर के बारे में पता चलता है तो बच्चा क्या है उन चीज़ों को परफॉर्म करने लगता है। परफॉर्म करता है तो वो ऑडियंस के सामने आती है, या अगर वो पेंटिंग कर रहा है या रुमाल्स बना रहा है या कोई भी चित्रकला कर रहा है तो उसे क्या है मार्केट में लाया जाता है, जिससे क्या है वो कल्चर क्या है आगे आगे जो जनरेशन टू जनरेशन है वो प्रमोट किया जाता है, उनको पास ऑन किया जाता है। तो इससे क्या है कल्चर क्या है प्रिजर्व रहता है और क्या है जनरेशन को पता चलता है, आने वाली जनरेशन को अपने एंशिएंट कल्चर के बारे में पता चलता रहता है। उसके बाद है हमारा life long life long learning and personal growth. अभी जो आर्ट है कि ये कोई फॉर्मल एजुकेशन अगर ख़त्म होगी तो आर्ट ख़त्म हो जाएगी। जो आर्ट की टीचिंग है ये क्या है, आपने फॉर्मल एजुकेशन कंप्लीट कर ली, परंतु अगर आप आर्टिस्ट बन गए, आप में आर्टिस्टिक स्किल्स आ गई, तो क्या ये लाइफ लॉन्ग प्रोसेस है। फिर चाहे वो म्यूज़िक के एरियाज़ में हो या डांस के एरियाज़ में हो या पेंटिंग हो या कोई भी अदर एक्टिविटीज़, जो कि क्या है हमारी आर्ट है। उसके बाद है हमारा सेलिब्रेशन ऑफ ह्यूमन क्रिएटिविटी। अभी हमारी जो आर्ट है इसमें क्या है बच्चों को ग्रुप्स में भी काम दिया जाता है, इंडिविजुअल भी काम दिया जाता है, और उनमें क्या है कोऑपरेशन की भावना, एक दूसरे के साथ कोऑपरेट करके क्या है काम करते हैं। तो इससे क्या है जो उनमें ऐसा टीचर इन्वायरमेंट क्रिएट करता है कि बच्चे जो दूसरे की जो कलाकारी है, जो दूसरे की आर्ट है, फिर चाहे वो परफॉर्म कर रहा है तो उसको क्या है रिस्पेक्ट करते हैं, उसको सेलिब्रेट करते हैं कि हाँ इस, इसने इतना अच्छा परफॉर्म किया या इतने, इसने मतलब इतना अच्छा एक्सेल किया उस एरिया में। तो इससे क्या है, जो बच्चों में दूसरे की जो क्रिएटिविटी है उसको सेलिब्रेट करना, ये भावना भी क्या है बच्चों में इनकलकेट की जाती है through teaching of performing and visual art. उसके बाद हम इसमें और भी ऐड कर सकते हैं कि वो एकेडमिक एरिया में एक्सेल करता है या उसमें मोरल डेवलपमेंट होती है या सोशल जो सोसाइटी की नीड्स है उसके अकॉर्डिंग बच्चे में डेवलपमेंट होती है, क्योंकि कल्चर से रिलेटेड आ गया। तो लिखने को आप इसमें बहुत सारे पॉइंट्स लिख सकते हैं बट रिलेटेड टू आर्ट। तो ये थे हमारे aims and objectives of art. तो मैंने आपको जर्नल एम भी बताए और साइकोलॉजिकल एम भी बताए। तो इनको आप पेपर में अगर आपको क्वेश्चन आता है तो आप पहले इसका फ्लो चार्ट जर्नल एम का बना के उसको एक्सप्लेन कर सकते हो और उसके बाद साइकोलॉजिकल एम का बना के उसको एक्सप्लेन कर सकते हो। तो इससे क्या है, आपके जो आंसर है उसको प्रॉपर लेंथ मिल जाएगी और आपका जो सिक्सटीन मार्क्स के अकॉर्डिंग अगर क्वेश्चन है तो क्या है वो इस ये उस कंडीशन को फुलफिल कर देगा। तो आज के लिए इतना ही था। वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को प्लीज़ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और नेक्स्ट वीडियोस के लिए चैनल के साथ बने रहें। Thanks for watching.